नमस्कार दोस्तो, स्वागद है आप सबका अचके क्लास में आचके क्लास में हम लोग पढ़ेंगे ये फिलोसोफी that is, इसडीर्मिनीसम फिलोसोफी के बारे में Now, हम लोग देखें के पहले इसडीर्मिनीसम फिलोसोफी जो है उन्होंने क्या क्या बोला था, सब कुछ आज के चैप्टर में हम लोग यहां पर देखने वाल है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, बड़ शुरुआत करने से पहले हैं, let me tell you दोस्तो, that already हम लोग ने जोगरफिय औप्शनल के हिंदी में और इंग्लिश में classes को launch कर दिया है, अगर आपको subscription लेना है, तो आप Google Play Store से smart rankers app को download कर सकते हैं दोस्तों, और इसके subscription one year के लिए attain कर सकते हैं, right, so इसके link मीचे में description में already दी हुई है, आप जाहिए आराम से download कर लीजिए, चलिए, अब discuss करते हैं, देखो, यह geographical determinism, यह जो एक concept है, यह इसके school of thought है जैसे बहुत सार स्कूल of thought है, एक determinism thought है, एक possibleist thought है, again, वो हम लोग नेक्स चैप्टर में पढ़ेंगे, but overall, यह जितने different thoughts है ना, school of thoughts, उसमें geographical determinism भी एक thought है, जो क्या, एक अपने तरिफिके से बताता है, that हमारे human geography में जो man है, वो कैसे nature के साथ interact कर रहा है, मतलब, यहाँ प सरवा है, मतलब, nature जो हमें dictate करेगा, human activities वही काम करेगी, indirectly, मतलब, यह बोला गया है, that human activities जो है, पूरा dependent होगा over the physical environment, और physical environment ही हमारी boundaries set करती है, वो जैसे जैसे boundaries set करेगी, उसी boundaries के आधार पर हम अपना काम कर सकते हैं, उसके बाहर हम कुछ नहीं कर सकते हैं, ऐसा कहा गया है, but again, इसके criticism, criticism या फिर इसका next theory जो हम लोग पढ़ेंगे न, वो possibility theory बोला जाता है, उसमें बोला जाता है, देखो भाया, ऐसा नहीं, physical environment हमारे लिए, no doubt, limit set तो करती है, but हम साते साथ हमें को, हमारे को, हमारे को, हमारे को इतना जादा empowered जरू कर देती है, जिससे हम उस limits को थो करता है, human के history को, that is, human को अभी तक history आ हुआ है, physical environment के कारणी हुआ, no doubt, यह बहुत extent तक सही भी है, है न, but अभी देखो, हम लोगों ने एक possibleism concept कब से आया, जब से humans चीजों को सीखने लगे, उसके बादी से नहीं हम बोल सकते हैं, है न, जब तक मेरा आप के साथ cultural interaction हुआ, आपने जो सीखा, वो चीज आपने मुझे transfer किया, मैंने जो सीखा, मैंने third person को transfer किया, समझ रोबात, तो यही चीज है, that human history जो कहीं ना कहीं, वो change होता आ रहा है, जो क्या, environmental determinism ने, geographical determinism में बोला गया था, यही नहीं, human culture, human society, human का lifestyle, human का development है, जो भी past से changes होते आ रहा है, वो ह हमारा physical environment ही change कर रहा, ऐसा इसमें का गया, मतलब बहुत ही जादा, you know, environment को बहुत ही जादा तवज्जो दिया गया, kind of है ना, और साथी साथ यह geographical determinism जो है, यह understand करती है, human का social interaction as a response to natural environment, वही चीज, अब इसके examples देख लो, automatically आप समझ जाओगे, इसका example यह है, that कैसे हमारे nature न रेकिस्तान में आप पैडी कल्टिवेट कर पाओगे, नहीं, आप उसी जगह में पैडी कल्टिवेट कर पाओगे, जहां पर, you know, यह possible है, right, वैसे ही सोचो, tribal people, right, tribal people naked क्यों रहते हैं, ऐसे वो लोग अपना clothes को यह सब पतियां क्यों लगाते हैं, clothes के जगह में, क्योंकि वो लोग उस जगह में ही रहे हैं, उन लोगों को और clothes कैसा बनाना उन लोगों को नहीं आता है, simple सा बात है, इसलिए वो लोग पतियों से ही अपने clothes बनाते हैं, right, in fact, आप देखोगे न, tribal लोगों को, वो लोग पेड़ पौदों को यह भगवान मानेंगे, जैसे हिंदु लोगो बात, similarly वैसा ही और एक adaptation है आप बोल सकते हैं, जैसे साथी अरबिया में, साथी अरबिया में यह ड्रेस पहनते हैं लोग, देखोगे, इसको कहते है थ्वाब ड्रेस, अब यही ड्रेस क्यों पहनते है भाया, वाइड कलर का, क्योंकि देखो वाइड जो है न, अब आप सोचो, यह वाइड कलर एक जना न, किसीने ब्लैक पहना, अब ब्लैक तो भाया, हीट को अब्सॉर्ब करता है, अब वैसे ही यह डिजन इतना जादा डिजर्ट वाले एरिया है, और भी तो आदी में जल जाएगा, उससे अच्छा वाइड यह लोग पहन लेते हैं, प हैं लोगों को, है न, जैसे अब लेलो, sorry, चाय का, टी कल्टीवेशन, ठीक है, टी कल्टीवेशन, ठीक है, वो आप यूजरी फ्लाट अरिया में नहीं हो पाएगा, प्ले अरिया में नहीं होता है, वो उसके लिए थोड़ा स्लोपिं अरिया जरूर चाहिए, उसके लिए वाला एरिया जरूर चाहिए, तो क्यों, तो इससे क्या हुआ, ये तो कहीं न कहीं, हमारा environment ही, it dictate कर रही है, that कैसे क्या क्या चीजे होनी चाहिए, but again, possibleist theory बताता है, that नहीं भाईया, ऐसा ही नहीं, है ना, हम लोग, जो है, hilly area में भी, hilly region में भी, paddy cultivation कर सकते हैं, कैसे भाईया, terrace farming के तुरू, और वो क्या हो गया, possibleist approach में आ गया, ठीक है, तो चलो, वो तो एक, that is a matter of fact, next is scholars, कौन-कौन से ऐसे scholars थे, जिनोंने advocate किया था, determinism को, तो देखो, सबसे पहले थे Darwin, जिनोंने clearly बोला था, survival of the fittest, मतलब, जो बंदा, survive कर, वही survive कर पाएगा, जो fit रहेगा, ठीक है, क्योंकि environment हमारे लिए, challenge face करती है, और हमें, अपने competitors को हडाना पड़ता है, right, next is Aristotle, Aristotle ने बोला था, that, देखो भाईया, cold climate में जो लोग रहते है वो काफी सब ब्रेव रहते हैं, वो काफी सब पावर्फुल रहते हैं, मत उनका माइन काफी सब वीक होता है, but वही पर hot climate region में, physically weak रहते हैं, timid लोग रहते हैं, but still, intelligence level उनका हाई होता है, मतलब, इन्होंने देखो, climate, क्या बोल रहा है, इसका मतलब, indirectly, that, यही बोल रहा है climate determine कर रहा है, लोगों को कैसा लो हुआ है, वैसे ही स्ट्रैबो थे, यह एक अलग scholar थे, जिन्होंने explain किया था, that, कैसे slope, relief, or climate, you know, यह सब जो है, component, they were the work of nature, कैसे nature के द्वारा ही slope बना है, relief बना है, और climate बना है, मतलब, nature को ही सरवे सरवा, kind of, right, next, थे, al-masoodi, है न, इन्ह रीजन में रहेंगे, जहां पर water abundant होगा, देखो, काफी साथ objective चीज़ें, इन्होंने बोला था, मतलब, काफी ज़्यादा controversial चीज़ भी बोल सकता है, मतलब, जहां पर water abundance होगा, वहां पर gay और humorous people मिलेंगे, but वहीं पर, dry area में people, जो है, वो short termpered होता है, मतलब, again, climate, वहां का जो physiography हो, वो determine कर रहा है, वहां के लोगों के temper को, kind of, है ना, next is Karl Ritter, इन्होंने बोला था, देखो, Turkish people का जो narrow eyelid होता है, वो इसलिए होता है, क्योंकि वहां पर desert का effect है, वहां से धूल आती है, उसके effect से बचने के लिए, उनका जो eyelid होता है, वो narrow होता है, मतलब, again, वहीं nature ही जो ही ना कही ना कही इंसान के, इनका, इसान के I.E.K. structure को determine कर रहा है, वही ना, indirectly यह बोल गया, determinism को, next is Humboldt, Humboldt थे, इन्होंने बोला था, इन्होंने बोला था, the mode of life of mountainous people is different from plain area, मतलब, इन्होंने बोला, that plain area, mountain area में जो लोग रहता है, उनका जीने का तरीका अलग होता ह प्लेन इसको अलग तरीके से, right, अलग situation मिलता है, प्लेन बीजन में, ठीक है, तो that is the kind of, हम लोग बोल सकता है, that, हाँ भया, इन्होंने प्रोपाउंड किया, इन्होंने जस्त बोला था, इन्होंने इस concept, determinism as a concept को advocate किया था, आपने theories रख कर, ठीक है, so anyways, this was all about the determinism aspect, we have done, and we will be meeting in next class, guys, till then, bye-bye, take care, and thank you, thank you for listening to the whole video, और अगर आपको geography optional classes में, इन्रॉल करना है, तो आप हमारे team से consult कर सकते है, they will, you know, guide you, how to get subscription of this course, right, मिलता है, next class में, bye-bye.